Hi guys, ITI and diploma GYAN में आपका स्वागत है। पिछले वीडियो में सेकेंड चैप्टर के मेजरिंग टेप तक आप लोगों को पढ़ाया गया था। अब नेक्स्ट टॉपिक इसमें इस वीडियो में कवर किया जाएगा। तो इसमें है फाइल। फाइल रेती किसे कहते हैं? देखिए, यह एक कटिंग टूल है और प्रायः सभी कारीगर इसे प्रयोग करते हैं। इसका उपयोग किसी जॉब को उपयुक्त आकार तथा फिनिशिंग देने के लिए किया जाता है। यह मुख्यतः चार प्रकार का होता है। पहला, लंबाई के अनुसार, अकॉर्डिंग टू लेंथ। सामान्यतः फाइल की लंबाई 10, 15, 20, 30, 35 सेंटीमीटर तक होती है। और दूसरा है ग्रेड के अनुसार, अकॉर्डिंग टू ग्रेड। ग्रेड के अनुसार rough, bastard, second second cut, smooth, dead smooth आदि रेतियाँ होती हैं। तीसरा है कट के अनुसार, अकॉर्डिंग टू कट। कट के अनुसार single cut, double cut, cut cut, spiral cut व रास्प कट आदि रेतियाँ होती हैं। और चौथा है आकार के अनुसार, अकॉर्डिंग टू साइज। आकार के अनुसार flat, round, square, triangular, hand knife, edge व नीडल आदि रेतियाँ होती हैं। अब देखते हैं कि साइज के आकार, साइज के अनुसार कौन-कौन सी रेतियाँ होती हैं, इनका फिगर देखते हैं और समझते हैं। देखिए, ये जो है फ्लैट फाइल है, जिसका इसका जो टिप होता है एकदम फ्लैट होता है, सीधा होता है। ये टांग होता है जिसमें इसका हैंडल घुसाया जाता है। और ये हमारा ये इसका फाइल का शोल्डर है और इसको सैंक बोलते हैं। और इसका ये जो फेस होता है एकदम फ्लैट होता है। और ये जो है नेक्स्ट, ये है हैंड फाइल। ये हाथ में पकड़ने वाली होती है, ये भी लगभग ऐसे ही होती है, फ्लैट फाइल की तरह होती है, समान होती हैं। और नेक्स्ट है स्क्वायर फाइल। ये जो होता है इसका टिप होता है, इसका जो टिप होता है वर्गाकार होता है, स्क्वायर में होता है, इसलिए इसको स्क्वायर कट फाइल बोलते हैं। और नेक्स्ट है नाइफ कट हाफ फाइल। और जो इसका टिप होता है ये अर्ध अर्ध गोलाकार होता है, इसलिए इसको हम हाफ फाइल बोलते हैं। और नेक्स्ट है ट्रायंगुलर फाइल। ये जो ट्रायंगुलर फाइल है इसका जो टिप होता है इसका टिप जो होता है ट्रेंगुलर आकार का होता है, त्रिकोणीय होता है। इसको, इसके लिए इसका जैसे आरी ओरी में इसके दांत लगाने के काम आता है। और ये जो होता है नेक्स्ट वाला होता है राउंड फाइल। ये राउंड फाइल होता है, इसका जो टिप होता है पूरा गोलाकार होता है, इसलिए इसको हम राउंड फाइल बोलते हैं। अब नेक्स्ट देखते हैं <clears throat> क्रिम्पिंग टूल। अब देखिए क्रिम्पिंग टूल क्या होता है। क्रिम्पिंग टूल वो टूल होता है जब किसी केबल में लग लगाने के लिए उपयोग किए जाते हैं। देखते हैं इसका उपयोग एल्युमिनियम की केबल के सिरों पर संयोजक प्लग या टर्मिनल को बैठाने या दबाने के लिए किया जाता है। इसकी लंबाई प्रायः 20 सेंटीमीटर होती है। अब नेक्स्ट देखते हैं वुडसा। इसकी लंबाई प्रायः 30, 35, 40 या 45 सेंटीमीटर है। विद्युत कार्य के लिए 30 सेंटीमीटर लंबे ब्लेड वाला वुड सा उपयुक्त होता है। <clears throat> इसका उपयोग वस्तुओं की फिटिंग आदि को काटकर आकृति प्रदान करने के लिए किया जाता है। इसका प्रयोग करते समय ध्यान दें कि इसके दांते अपनी ओर गति करते समय लकड़ी काटते हैं। और नेक्स्ट है स्पैनर सेट। स्पैनर सेट प्रायः छः, बारह, उन्नीस आदि संख्या में सेट के रूप में उपलब्ध होते हैं। इनके जबड़े का आकार <clears throat> कहलाता है। ये कई प्रकार के ये कई प्रकार के होते हैं, जैसे single ended, double ended, ring ring box, special आदि। इनका उपयोग नट बोल्ट को कसने के लिए किया जाता है। जो स्पैनर सेट होता है, स्पैनर सेट देखिए ऐसे होता है, जिसको हम सामान्य भाषा में रिंच बोलते हैं। इसका ये ऐसे होता है। और जो होता है ये देखिए डबल एंडेड है, और जो सिंगल एंडेड होता है वो केवल एक साइड होता है। <clears throat> ऐसे हैंडल लगा होता है। ये देखिए ये सिंगल एंडेड है, ऐसे बना होता है। और जो रिंग एंडेड होता है वो इस टाइप का बना होता है, रिंग के आकार का बना होता है। ये रिंग एंडेड होता है। अब देखिए नेक्स्ट है एडजस्टेबल रिंच, इसे एडजस्टेबल स्पैनर भी कहते हैं। यह प्रायः बारह सॉरी पंद्रह, बीस, पच्चीस या तीस सेंटीमीटर में उपलब्ध होता है। विद्युत कार्य के लिए बीस सेंटीमीटर लंबा एडजस्टेबल रिंच उपयुक्त होता है। इसका उपयोग तब किया जाता है जबकि जबकि नट का आकार सही स्पैनर टूल किट में उपलब्ध न हो। इसका उपयोग तब किया जाता है जब जैसे कोई स्पैनर सेट नहीं है तब इसका उपयोग किया जाता है। देखिए इस टाइप का होता है, ऐसे बना होता है और यहाँ पे ऐसे कटा होता है और इसमें एक चक लगा होता है जिसको घुमाते हैं तो इसकी साइज घटती बढ़ती है। और देखिए ने देखिए स्निप क्या होता है। स्निप पतली धात्विक सीटों को काटने वाली कैंची स्निप कहलाती है। इसकी लंबाई सामान्यतः पंद्रह सेंटीमीटर से तीस सेंटीमीटर तक होती है। विद्युत कार्य इसका उपयोग बाइंडिंग के तारों, माइका सीट, कठोर इंसुलेशन सीट आदि को काटने के लिए करते हैं। विद्युत कार्य के लिए पंद्रह से बीस सेंटीमीटर लंबी स्ट्रेट स्निप उपयुक्त होती है। जो स्निप होती है वह कैंची के समान होती है, ऐसे होती है। ये जो <clears throat> इस टाइप की होती है, ये पतली पतली चादरों को काटने के लिए उपयोग में लाया जाता है। अब देखिए कैंची, सीजर, इसकी लंबाई जो है दस सेंटीमीटर से बीस सेंटीमीटर तक होती है। विद्युत कार्य के लिए पंद्रह से बीस सेंटीमीटर लंबी सीट आदि काटने के लिए किया जाता है सीजर का उपयोग। अब देखिए ट्राई स्क्वायर क्या है। ट्राई स्क्वायर जिसको हिंदी में गुनिया बोलते हैं, इसकी जो है उपयोग समकोण ज्ञात करने के लिए किया जाता है। देखिए इस टाइप का होता है। यहाँ पे ये जो होता है इसकी 90 डिग्री पे बना होता है, दोनों भुजाएं इसकी जो होती हैं। इसका उपयोग कहीं भी मतलब समकोणता की जांच करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। देखते हैं ट्राई स्क्वायर। ट्राई स्क्वायर यह पंद्रह, बीस, तीस सेंटीमीटर लंबाई वाला ब्लेड होता है। इसे गुनिया भी कहते हैं। विद्युत कार्य के लिए पंद्रह सेंटीमीटर वाला ब्लेड वाला ट्राई स्क्वायर उपयुक्त होता है। जो विद्युत कार्य होते हैं उनके लिए पंद्रह सेंटीमीटर का उपयुक्त होता है। इसका उपयोग वैद्युत वायरिंग आदि में समकोण की परख करने के लिए किया जाता है।
अब देखिए स्टील स्केल क्या है। इसकी लंबाई पंद्रह, तीस या पचास सेंटीमीटर होती है। इसके द्वारा कम से कम सही नापी जा सकने वाली लंबाई अल्पतमांक, जिसको बोलते हैं least count, point five M M से one upon thirty two inch होती है। विद्युत कार्य के लिए थर्टी सेंटीमीटर लंबा स्टील उपयुक्त होता है। जो विद्युत कार्य होते हैं उनके लिए थर्टी सेंटीमीटर का उपयुक्त रहता है। इसका उपयोग तारों, औजारों, जॉब्स, बोल्ट्स आदि की लंबाई नापने के लिए किया जाता है। देखिए ये स्केल होता है, स्टील का बना होता है, ऐसे इस टाइप का होता है और यहाँ पे सिंबल बने होते हैं। इसका उपयोग जाप को नापने के लिए, तारों की साइज नापने के लिए, तारों को नापने के लिए, औजारों को नापने के लिए और बोल्ट की लंबाई नापने के लिए इत्यादि उपयोग किया जाता है। <clears throat> अब देखते हैं नेक्स्ट, पाइप रिंच। देखते हैं पाइप रिंच। पाइप रिंच ये रिंच अनेक लंबाइयों जैसे 20, 25, 30, 40, 50, 60 सेंटीमीटर आदि में उपलब्ध होते हैं। विद्युत कार्य के लिए 25 सेंटीमीटर लंबा, 4 सेंटीमीटर जबड़ा परास वाला पाइप रिंच उपयुक्त होता है। इसका उपयोग कंड्यूट तथा जीआई पाइप सर्किट आदि कसने तथा खोलने के लिए किया जाता है। ये जो होता है पाइप रिंच का उपयोग पाइप को खोलने के लिए किया जाता है। ये इसी टाइप का जिसको एडजस्टेबल रिंच बोलते हैं, वही पाइप रिंच होता है। इस प्रकार रहता है। इसकी जो साइज होती है यहाँ से एडजस्ट कर लेते हैं। अब देखिए पाइप कटर क्या होता है। पाइप कटर यह औजार 30 से 90 सेंटीमीटर तक की लंबाई में बनाया जाता है। इसमें तीन कटिंग ब्लेड होते हैं, जिसमें एक ब्लेड स्थिर जबड़े में कसा रहता है और दो ब्लेड सचल जबड़े में कसे होते हैं, जो औजार को पाइप पर घुमाने के साथ साथ गति करता है। काटे जाने वाला पाइप को औजार जबड़ों में पेंच द्वारा कस दिया जाता है और पेंच हैंडल से थोड़ा थोड़ा कसते हुए हैंडल को पाइप के चारों ओर घुमाते जाते हैं, जिससे पाइप कट जाता है। इसका उपयोग कंड्यूट तथा जीआई पाइप को काटने के लिए किया जाता है। देखिए जो पाइप कटर होता है इस टाइप का होता है, ऐसे बना होता है।
और यहाँ पर एक जा होता है, देखिए इस पर दो ब्लेड लगे होते हैं और इस पर एक ब्लेड लगा होता है। जैसे जैसे इसको घुमाते जाते हैं ना, यहाँ पे एक चक लगा होता है, जैसे जैसे घुमाते जाते हैं काटता चला जाता है इसको पाइप को। इसको लगा के प्रेस करते हैं तो ये काट देता है किसी भी पाइप को, जैसे जीआई पाइप हो गया, कंड्यूट हो गया, इसको इत्यादि काटने में उपयोग किया जाता है। थैंक यू. इसी के साथ आपका थैंक यू. इसी के साथ आपका टूल्स वाला चैप्टर समाप्त हो गया। अब नेक्स्ट चैप्टर नेक्स्ट वीडियो में कवर किया जाएगा। Thank you. हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।